राधे राधे। मैं Aacharya Himanshu Upmanyu आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं capital tv के खास कार्यक्रम sanatan files में, जहां आप सभी दर्शक मुझसे जुड़ते हैं और जानते हैं सनातन धर्म में घटने वाली किसी घटना चक्र के बारे में, किसी व्रत के बारे में या किसी कथानक के बारे में। तो आज आप सभी के सामने उपस्थित हूं सनातन धर्म में आ रहे एक बहुत ही आवश्यक व्रत या फिर जिसे आप कहते हैं उत्सव, उसकी जानकारी लेकर। Ganesh Chaturthi, जिस दिन भगवान गणेश की स्थापना होती है, घर घर में गणपति बप्पा विराजते हैं और लोगों का कल्याण करते हैं। तो इस बार भगवान गणपति कब विराजने वाले हैं लोगों के घर में? इस बार भगवान गणपति 18 तारीख को लोगों के घरों में विराजने वाले हैं, सोमवार के दिन। अब 18 तारीख को क्यों? क्योंकि पंचमी युक्त चतुर्थी में भगवान गणपति का पूजन नहीं किया जाता है। गणपति व्रत उसी दिन होता है जिस दिन चंद्रमा जो है आकाश में दिखाई दे। तो गणपति चतुर्थी, जिसे विनायक चतुर्थी भी कहा जाता है, शुक्ल पक्ष की सिद्धि विनायक व्रत होता है और ये चतुर्थी लेनी चाहिए जिस दिन दोपहर में चतुर्थी हो, क्योंकि 19 तारीख को जो चतुर्थी है वो दोपहर में नहीं है और सर्वव्यापिनी हो तो पहली ही ग्रहण करनी चाहिए, ऐसा लिखा गया है धर्म सिंधु में। धर्म सिंधु इस बात को कहता है। अब जान लेते हैं भगवान गणेश की पूजा का विधान क्या है, क्योंकि सब लोग अपने घर में गणेश जी को लेकर आते हैं। तो जब अपने घर में गणेश जी को लेकर आए तो प्रयास करें गणेश जी का जो मुख है वो ढका हुआ हो, उनको ला करके एक पीला आसन नीचे बिछाएं, उसके ऊपर गणेश जी को स्थापित करें और उसके बाद भगवान गणपति का ध्यान करें। किस मंत्र से? लंबोदरम परम सुंदरम एकदंतम रक्तांबरम त्रिनयनम परमम पवित्रम उद्यद्दिवाकर निभो ज्वलकाय कांतम विघ्नेश्वरम सकल विघ्नहरम नमामि। सकल विघ्नों को हरने वाले गणपति जी हमारे द्वारा लाई गई इस प्रतिमा में आकर स्थापित हो जाएं और हम सभी का कल्याण करें। ऐसा ध्यान करते हुए गणपति जी का स्मरण करते हुए पुष्प गणेश जी के पास समर्पित करना चाहिए और उसके बाद उनके ऊपर जो कपड़ा आपने ढक रखा था, जिससे उनका मुख बंद कर रखा था, उसे खोलना चाहिए और उसके पश्चात भगवान गणपति का आवाहन और प्रतिष्ठा करके उनका पूजन करना चाहिए। जल, पंचामृत इत्यादि से, दूध, दही, घी, शक्कर, शहद इत्यादि से स्नान कराकर भगवान गणपति को सुंदर से वस्त्र पहनाने चाहिए। पंचोपचार संभव हो तो षोडशोपचार भगवान का पूजन करना चाहिए, क्योंकि षोडशोपचार ही पूजन ज्यादा बेहतर है।
अब विशेष क्या चढ़ाना चाहिए तो सभी लोग जानते ही होंगे कि भगवान गणेश को मोदक के लड्डू बहुत प्रिय है, मोदक। तो भगवान गणपति को मोदक जरूर समर्पित करना चाहिए। कहते पंडित जी तो सबको पता है, तो विशेष क्या करना चाहिए? विशेष आपको करना चाहिए कि 21 दूर्वा, कौन कहता है इस बात को? इस बात को कहती है धर्म सिंधु कि 21 दूर्वा की छोटी छोटी गड्डी बनाएं और उसमें थोड़ा सा चंदन लगाएं पीला वाला, और वो 21 दूर्वा गंग गणपतये नमः कह करके भगवान गणपति को समर्पित करते जाएं। दो दूब हाथ में लें और मैं गणपति जी के नाम बता रहा हूं, उन नामों को बोलते हुए गणेश जी को समर्पित करें। गणाधिपतये नमः, उमापुत्राय नमः, अगनासाय नमः, विनायकाय नमः, ईशपुत्राय नमः, सर्वसिद्धिप्रदायकाय नमः, एकदंताय नमः, इव वक्राय नमः, मूसवा मूसकवाहनाय नमः, कुमार गुरु गुरुवे नमः। ऐसा कहते हुए एक एक श्लोक बोल, एक एक नाम बोलकर गणेश जी को दो दूर्वा चढ़ाते जाएं। ये जो उपाय है ये जीवन के सभी विघ्नों को समन करने वाला है। अब आपको लॉजिक बताते हैं इसके पीछे का। दूर्वा ही क्यों कहा जाता है? प्रथम सुख निरोगी काया, और दूब जो है ये हमारे पेट में होने वाले अधिक से अधिक रोगों का निवारण करती है। क्या पंडित जी गणेश जी को चढ़ा दिया तो अब ये रोग का निवारण कर, दूर्वा की जो सुगंध होती है वो हमें जाती है। और इसके साथ ही हमें दूर्वा जल में डालकर पीनी चाहिए जब लीवर इत्यादि की समस्या हो। तांबे के लोटे में या कलश में जो है दूर्वा डाल दीजिए जल में और सुबह उसे छानकर पी लीजिए। ये जीवन की बहुत सारी समस्याओं का समाधान करने वाली है। तो इसीलिए भगवान गणपति को दूर्वा चढ़ाएं और उनसे प्रार्थना करें कि भगवान आपके द्वारा हमारे जीवन की जो समस्याएं हैं, जो विघ्न बाधाएं हैं, वो दूर हो जाएं। ये 10 नाम जीवन की समस्त बाधाओं को हरने वाले हैं। विशेष क्या करना चाहिए तो भगवान को 11 मोदक के लड्डू चढ़ाने चाहिए, मोदक चढ़ाने चाहिए और साथ ही 11 लोगों को मोदक दान करने चाहिए। वैसे कहा तो यह गया है कि ब्राह्मणों को दान करने चाहिए, आप ब्राह्मणों को दान करें, अन्यथा संभव हो तो उन लोगों को दान कराइए जिनको वास्तविकता में अन्न की रोटी की आवश्यकता है। ईश्वर प्रसन्न हो जाएंगे। जाइए उन लोगों को दान करिए, ब्राह्मणों को दान करिए और भगवान गणपति से प्रार्थना करिए, भगवान गणपति को अपने घर में विराजिए। कम से कम 1.5 दिन, 3 दिन, 5 दिन, 7 दिन, 9 दिन या 11 दिन, विषम सब में नहीं होना चाहिए। ऐसे भगवान गणपति का पूजन करें और जिस दिन विसर्जन हो उस दिन हवन इत्यादि करके भगवान से प्रार्थना करें, जीवन की समस्याओं का समाधान स्वतः ही हो जाएगा। आप सभी से पुनः किसी कार्यक्रम में मुलाकात होगी, तब तक के लिए राधे राधे।